Glimpses of India, ये वो चैप्टर है जिससे I believe सारे स्टूडेंट्स डरते हैं क्योंकि ये थोड़ा सा लेंदी चैप्टर है। लेकिन मैं आपको बताना चाहूँगी कि डरने की कोई बात नहीं है, ये एक चैप्टर डिवाइडेड है तीन चैप्टर में और इस चैप्टर को हम तीन सेगमेंट्स में ही पढ़ेंगे। तीनों अलग-अलग स्टोरीज हैं, तीनों अलग-अलग कॉन्सेप्ट्स हैं, तो आपको ऐसा लगेगा कि आपने बस तीन छोटे-छोटे चैप्टर्स पढ़े हैं। ओके, सो ये जो चैप्टर है आज हम पढ़ने वाले हैं इस वीडियो में वो है चैप्टर नंबर 7 आपकी बुक फर्स्ट फ्लाइट से। तो Chapter 7 Glimpses of India chapter का नाम है, ये डिवाइडेड है तीन पार्ट्स में। तो जो पहला पार्ट है a baker from Goa, इस a baker from Goa हम इस वीडियो में देखेंगे। तो चलिए फिर वीडियो को शुरू करते हैं। Hello everyone, I Harmeet welcome you all on W S Cube E School. So जैसा मैंने बताया आज हम Glimpses of India, ग्लिम्स का मतलब होता है नज़ारा, किसी चीज़ को देखना, ठीक है, ग्लिम्स करना यानी उस चीज़ की थोड़ी सी छाँव, उस चीज़ का शेडो देखना कोई, ठीक है। तो ग्लिम्सेस मतलब एक तरह से नज़ारा आप कह सकते हैं कि इंडिया को हम देखेंगे, इंडिया के ग्लिम्सेस देखेंगे। तो पहला जो ग्लिम्स है वो है Goa का। ऐसे ही दो और ग्लिम्सेस आप देखेंगे, मतलब टोटल तीन ग्लिम्सेस आप देखेंगे इंडिया के। पहला है Goa का। Goa I guess हर कोई, सब आप में से भी सबका ड्रीम होगा कि अपने फ्रेंड्स के साथ एक बार Goa ज़रूर जाएं। तो ये चैप्टर तो आपको बहुत ही अच्छा लगेगा, ठीक है। तो सबसे पहले तो इस चैप्टर के जो ऑथर हैं उनकी बात करते हैं। ऑथर जो हैं वो हैं लुसियो रॉड्रिगेस, इस चैप्टर के ऑथर का नाम है a baker from Goa, ठीक है। ये एक कोंकणी, मतलब जो कर्नाटक कन्याकुमारी एरिया की एक कम्युनिटी होती है, कोंकणी एसेज थे, यानी एसेज लिखा करते थे। काफ़ी सारे आर्टिकल्स इन्होंने लिखे हैं English में, कोंकणी लैंग्वेजेस में, और जो कि काफ़ी सारी मैगजीन्स में छपे हैं। ओके, और ये जो हमारा जो एक ये जो हम पढ़ने वाले हैं a baker from Goa, ये उन्हीं का ही एक ग्लिम्स है, उसी में से ही एक पार्ट लिया गया है, ठीक है। चलिए जी, ठीक है, तो सबसे पहले चैप्टर के बारे में देख लेते हैं कि this is a pen portrait of traditional Goan village. Goan village मतलब Goa का village. Baker who is still has an important place in his society. Our elders are often heard reminiscing nostalgically about those good old Portuguese days, the Portuguese and their famous loaves of bread. ठीक है, अब यहाँ पर क्या है, ये जो क्या है, ये है एक पेन पोर्ट्रेट। पेन पोर्ट्रेट का मतलब होता है एक पर्सन की पोर्ट्रेट बनाना बट थ्रू यूजिंग पेन। इसका मतलब है कि लिखते हुए, जैसे मैं आपको एक पर्सन के बारे में बताऊं कि वो पर्सन का जो कलर है वो व्हीटिश ब्राउन है, उसकी आईज बहुत बड़ी बड़ी हैं, उसका जो फेस है वो राउंड शेप का है, उसके हेयर ब्लैक हैं, उसकी आईज ब्लू हैं। तो मैंने क्या किया, मैंने उसकी पेंटिंग नहीं बनाई, मैंने उसके बारे में लिखा जिससे आपके माइंड में एक पोर्ट्रेट बन गई। तो ये जो आप पढ़ने वाले हैं a baker from Goa, ये एक पेन पोर्ट्रेट है एक गोवन विलेज, Goa के एक विलेज Baker का।
ठीक है, जो कि अपनी सोसाइटी में एक इंपॉर्टेंट प्लेस होल्ड करता है, क्योंकि देखिए क्या था कि Goa में जो मोस्टली कल्चर है ना वो पोर्तुगीज है, क्योंकि पोर्तुगीज से लोग वहां पर आकर उन्होंने इन्वेड किया था, वहां रहे थे, तो काफी सारा कल्चर उससे मिलता जुलता है। तो जो रेमिनिसिंग नॉस्टैल्जिक, नॉस्टैल्जिक मतलब कहा जाता है कि पुरानी चीजों को याद करना, रेमिनिसिंग मतलब जो बहुत ही अच्छी लगती है ना पुरानी बातें हम याद करते हैं कि बचपन में हम ऐसा करते थे, पहले ऐसा हुआ करता था, तो वो पुराने पोर्तुगीज डेज के बारे में कि जब पोर्तुगीज रहा करते थे Goa में, तो उन बातों को याद करते हैं। और पोर्तुगीज जो होते हैं बहुत अच्छे Baker होते हैं, तो वो याद करते थे कि उन बेकर्स को और उनके फेमस लोव्स, लोव्स बोला जाता है जो ब्रेड का जो बन होता है, बड़ा बन, उसे हम लोव कहते हैं, ठीक है, कह सकते हैं बंडल ऑफ ब्रेड, ओके। तो उनके ब्रेड को काफी ज्यादा याद करते हैं और यही हम इस चैप्टर में देखेंगे। चलिए फिर शुरू करते हैं। Those eaters of loaves might have vanished but the makers still there. We still have amongst us the mixers, the molders and those who bake the loaves. ठीक है कि भले ही उन बेकिंग लोव्स को खाने वाले चले गए, यानी खाने वाले अब बचे नहीं हैं, लेकिन बनाने वाले मोल्ड, मोल्डर्स मतलब किसी सांचे में रख के हम मोल्ड करते हैं ना, ब्रेड का तो बैटर होता है तो उसको हम एक कंटेनर में डालते हैं और उसकी शेप बन जाती है। तो मोल्डर्स, मिक्सर्स एंड बेकर्स उस लोव्स को बेक करने वाले अभी भी हैं, ठीक है। सो लोव्स आप समझ गए, जैसे मैंने आपको बताया एक शेप जो ब्रेड का होता है, बन समझ लीजिए बड़ा ब्रेड, उसको फिर स्लाइस किया जाता है। जो आप ब्रेड स्लाइस देखते हैं वो एक ब्रेड का स्लाइस होता है, ओके। वैनिश, वैनिश मतलब खत्म हो गए, डिसअपेयर हो गए। मोल्डर्स, मोल्डर्स मतलब जो कि डो को, किसी चीज को क्या करते हैं, मोल्ड करते हैं, डिफरेंट शेप्स में पिरोते हैं। आगे देखते हैं, Those age old time tested furnaces still exist. ठीक है, फर्नेसेस बोला जाता है, ज-, अ, कभी आपने पिज्जा बेक होते हुए देखा हो तो वैसे तो अभी तो ओवन में होते हैं पिज्जा बेक, लेकिन पहले एक फर्नेसेस होते थे, ऐसी अंगीठियां बोल सकते हैं आप, जिसमें बेक होता था। तो वो जो फर्नेसेस हैं वो अभी भी हैं, टाइम टेस्टेड मतलब जो कि सालों साल से चलती आ रही हैं। The fire in the furnaces has not yet been extinguished. Extinguished का मतलब होता है बुझ जाना, तो वो जो फायर है उन फर्नेसेस में लगी हुई वो अभी तक भी बुझी नहीं है, यानी वो अभी भी चल रही हैं। The third, the jingle of the traditional bakers bamboo, ठीक है, जो बेकर्स के जो बैम्बू होते थे जिससे वो बनाते थे, बेक करते थे, उनके थर्ड्स मतलब वो जो लगते थे तो थर्ड की आवाज़ आती है ना, कोई भी, अ, वुड किसी चीज़ से टकराती है तो थर्ड की आवाज़ आती है। जिंगल्स मतलब जब कांटे या चम्मच या चाकू एक दूसरे से टकराते हैं तो जिंगल की आवाज आती है, ठीक है, तो वो जो आवाज है वो अभी भी है। Heralding his arrival in the morning can still be heard in some places. Heralding का मतलब होता है कि वो अपना अराइवल अभी भी, अ, स्ट्रीट्स में जाके मॉर्निंग के टाइम अपना अराइवल अनाउंस करते हैं। कहने का मतलब ये है कि अभी भी वो बेकर्स हैं और अभी भी वो स्ट्रीट्स से निकलते हैं और अराइवल अनाउंस करते हैं कि हम आ चुके हैं, यानी बेकर्स आ चुके हैं, ओके।
आगे देखते हैं, maybe the father is not alive but the son still carries the family profession. These bakers are even today known as pajer in Goa. ठीक है, भले ही फादर जिंदा नहीं है लेकिन उनके जो बेटे हैं वो अभी भी अपनी फैमिली का प्रोफेशन संभाले हुए हैं और इन बेकर्स को आज के टाइम में कहा जाता है पैडर्स Goa में। ठीक है, peddlers. During our childhood in Goa, the baker used to be our friend, companion and the guide. He used to come at least twice a day, once when he set out in the morning on his selling round and then again when he returned after emptying his huge basket. ठीक है, तो Goa में क्या होता है कि जो बेकर्स होते हैं वो आ, साइकिल्स पर, रिक्शा पर, गाड़ियों में अपना बेकरी लेकर निकलते हैं, मतलब सामान लेकर निकलते हैं और बेचते हैं। तो यहाँ पर वो पर्सन बता रहा है, ऑथर बता रहे हैं कि बचपन में जो Baker हुआ करता था वो हमारा फ्रेंड हुआ करता था, हमारा कंपेनियन जिससे हम बात बात करते थे, हमारा फ्रेंड की तरह हुआ करता था। और हम दो टाइम वो हमारे पास आता था, एक तो जाते टाइम जब हम उससे बेकरी के प्रोडक्ट्स खरीदते थे और वापस आते टाइम भी हम उसे देखते थे जब अपनी वो बास्केट खत्म करके, यानी बास्केट को पूरी बेच के वापस आ रहा होता था। आगे देखते हैं, the jingling thud of his bamboo woke us up from sleep and we ran to meet and greet him. Why was it so? Was it for the love of the loaf? Not at all. The loaves were bought by some Pasquin or Bastien, the maid servant of the house. ठीक है, वो कह रहे हैं कि वो जो उसकी जिंगलिंग थड होती थी, यानी उसकी जो बैम्बू जब टकराता था साइकिल से या रिक्शा से, तो जो थर्ड्स होते थे वो हमें नींद से जगा देते थे और हम बस भागे चले जाते थे कि हम उनको मिलें और उन्हें ग्रीट करें, उन्हें हेलो बोलें। अब वो बोल रहे हैं कि ऐसा क्यों था, क्या हमें ब्रेड अच्छी लगती थी इसलिए? नहीं, ब्रेड तो वैसे भी हमारे सर्वेंट्स लेकर जाते थे अंदर, वो खरीदते थे, हम तो ब्रेड इतनी खाते भी नहीं थे, लेकिन हमारा प्यार किससे था? Baker से था। आगे देखते हैं, what we longed for were those bread bangles which we chose carefully, sometimes it was a sweet bread of special make. ठीक है, सो यहाँ पर क्या बोला है, ब्रेड बैंगल्स, ब्रेड ब्रेड के ना, जैसे आपने तो नॉर्मल एक स्लाइस वाली ब्रेड खाई होगी, लेकिन ब्रेड के कई सारे शेप्स होते हैं, जैसे एक कोंकण टाइप की स्पेशल ब्रेड होती है जो कि ऐसे बैंगल्स की शेप में ऐसे ना स्विल्स होते हैं, जैसा आप इधर पिक्चर में देख पा रहे हैं। तो हम उसको लेने की तरफ भागते थे, एक एक करके हम उसको चूज करते थे, और कई बार ये बहुत ही स्वीट टाइप की भी होती थी जो एक स्पेशल ब्रेड होती थी। आगे देखते हैं, the baker made his musical entry on the scene with the jang jang sound of his specially made bamboo staff. ठीक है, Baker जो था एक म्यूजिकल एंट्री के साथ आता था, मतलब विथ ऐसा लगता था कि वो पीछे कुछ गाना बजाता हुआ आ रहा है। ठीक है, उसकी आवाज ऐसे झंग झंग होती थी जब वो अपनी बैम्बू स्टाफ, स्टाफ मतलब अपनी छड़ी को, स्टिक को स्ट्राइक करता था। One hand supported the basket on his head and the other banged the bamboo on the ground. ठीक है, एक हाथ से वो जो बास्केट थी उसको सर पर रखता था और दूसरे हाथ से जो बैम्बू था उसको जमीन पर बजाता आता था, जिससे लोगों को पता चल जाता था कि Baker आ चुका है।
He would greet the lady of the house with good morning and then place his basket on the vertical bamboo. We kids would be pushed aside with a mild rebuke and the loaves would be delivered to the servant. ठीक है, वो जो घर की जो हेड लेडी होती थी उसको गुड मॉर्निंग बोलता था और वो बैम्बू को बैम्बू को नीचे रख के उसके ऊपर जो बास्केट थी उसको रख देता था। ठीक है, तो जैसे ही वहां पर अपनी बस, बास्केट रखते थे, हम बच्चों को बहुत डांट पड़ती थी कि आप लोग पीछे हो जाइए नहीं तो आप ब्रेड गिरा देंगे। और जो ब्रेड होती थी, ब्रेड के लोव्स होते थे, वो सर्वेंट को दे देते थे कि आप अंदर रख के आ जाइए। ठीक है, आगे देखते हैं, but we would not give up, लेकिन हम गिव अप नहीं करते थे। हम क्या करते थे, we would climb a bench और the parapet to peep into the basket. Somehow I can still recall the typical fragrance of those loaves. Loaves for the elders and the bangles for the children. ठीक है, सो वो कहते थे कि तो भी हम हार नहीं मानते थे, हम किसी बेंच पर किसी टेबल पर चढ़ जाते थे ये देखने के लिए बास्केट में क्या है। ठीक है, ब्रेड जो होती थी वो तो एल्डर्स खाते थे, हमारे लिए क्या होते थे वो बैंगल्स होते थे। जैसे मैंने आपको बताया ना, कुछ इस शेप में एक मतलब ब्रेड लोफ होता था। जैसे आप यूं समझ लीजिए जो अपना क्रीम रोल होता है उस तरह से जो एक तरह से ब्रेड लोफ होता था, तो वो क्या करते थे, बच्चों के लिए होता था, और इसीलिए वो बहुत ही एक्साइटेडली बेकर से मिलते थे। Then we did not even care to brush our teeth or wash our mouths properly. And why should we? Who would take the trouble of plucking the mango leaf for the toothbrush? And why was it necessary at all? The tiger never brushed his teeth. Hot tea could wash and clean up everything so nicely after all. अब बच्चे कहते हैं, और I think आपने भी बचपन में बहुत किया होगा, हो सकता है अभी भी करते हो, कि वो बिना ब्रश किए, बिना अपना मुंह धोए और उसकी परवाह नहीं करते थे और जो ब्रेड था उसे खा लेते थे। फिर वो कहते हैं कि हमें करनी भी क्यों चाहिए परवाह, ठीक है, कौन इतनी तकलीफ करेगा कि मैंगो लीफ को प्लग करके, क्योंकि पहले क्या होता था टूथपेस्ट वगैरह तो होते नहीं थे, तो मैंगो लीफ या फिर उसको प्लग करके हम ब्रश करें, ठीक है। और ये नेसेसरी क्यों था? एक टाइगर जो होता है वो भी तो कभी ब्रश नहीं करता, और I think सबने ये सुना होगा अपनी लाइफ में कि शेर जो है कभी ब्रश नहीं करते, जब भी किसी को बोला जाता है ब्रश करने के लिए, तो ऐसा नहीं करना, always keep your teeth clean, ठीक है। तो यहाँ पर बोलते हैं कि tiger never brush his teeth, hot tea मतलब जो गर्म चाय है वो सब कुछ साफ कर देगी अंदर, ठीक है। तो वो लोग बिना ब्रश किए चाय और ब्रेड खाने लग जाते थे, ठीक है। Marriage gift are meaningless without the sweet bread known the bowl, just as party or a feast loses its charm without bread, ठीक है। सो जो मैरिज गिफ्ट होते थे, मतलब शादी में जो गिफ्ट दिए जाते थे एक दूसरे को, वो बिना इस स्वीट ब्रेड के बिना अधूरे थे, जिसे हम बोल कहा जाता था, ठीक है। बोल एक टाइप की डिश होती है, ठीक है, और कोई भी बड़ी पार्टी या फीस्ट ब्रेड के बिना तो कंप्लीट होती ही नहीं है, ठीक है। Not enough can be said to show how important a baker can be for a village. और ये कहना मतलब हम कह ही नहीं सकते कि एक बेकर जो है कितना ज्यादा इंपॉर्टेंट होता है एक विलेज के लिए। The lady of the house must prepare sandwiches on the occasion of her daughter's engagement. और जो लेडी ऑफ द हाउस होती है वो अपनी बेटी की सगाई में जरूर ही सैंडविचेस बनाती है, और सैंडविचेस बनाने के लिए क्या चाहिए होता है, ब्रेड चाहिए होता है। तो यहाँ पे पता चल रहा है कि ब्रेड की अच्छी खासी इंपॉर्टेंस है In, uh, in the society of Goa. Okay, cakes and bolinas are must for Christmas as well as other festivals. Thus, the presence of the baker's furnace in the village is absolutely essential. ठीक है, तो चाहे कोई भी फेस्टिवल हो, जैसे क्रिसमस हो, तो उसमें जो केक्स होते हैं या फिर जो बोलिनाज, बोलिनाज एक तरह की डिश होती है, स्वीट डिश होती है, तो इसके बिना तो कोई भी फेस्टिवल पूरा नहीं है। तो इसीलिए कहा जा सकता है कि ये जो Baker की जो अंगीठी है, यानी ये जो फर्नेंस है जिसमें वो क्या करते हैं, बेक करते हैं चीजें, वो बहुत ही इंपॉर्टेंट रोल प्ले करती है एक गाँव में। ठीक है, the Baker और bread seller of those days had a peculiar dress known as kabai. It was a single piece long frock reaching down the knees. In our childhood, we saw bakers wearing a shirt and trousers which were shorter than full length ones and longer than half pants. ठीक है, अब ये क्या बोल रहे हैं कि जो Baker और या फिर ब्रेड सेलर होता है, उनकी एक उस टाइम में, मतलब पुराने टाइम में एक फिक्स ड्रेस हुआ करती थी। कैसी? एक फ्रॉक की तरह, इस तरह से आप देख सकते हैं, एक फ्रॉक की तरह ड्रेस हुआ करती थी। ठीक है, एक फ्रॉक हुआ करती थी जो कि नीज तक जाती थी, जैसा आप देख पा रहे हैं कि नीज तक एक फ्रॉक टाइप में एप्रन वो पहना करते थे। लेकिन अभी हम बचपन में हमने ये भी देखा है कि कुछ बेकर्स क्या पहनते थे, ट्राउजर्स पहनते थे, शर्ट पहनते थे, जो कि एक फुल लेंथ ट्राउजर से थोड़ी छोटी और जो हाफ पैंट्स होती हैं यानी जो नेकर्स होते हैं उनसे थोड़ी सी लंबी, यानी कह सकते हैं नी लेंथ तक हमने ट्राउजर्स पहनते हुए उन्हें देखा है। ओके, तो ये Baker की एक समरी बता रहे हैं वो। उसी के साथ में ये बोल रहे हैं writer that even today anyone who wears a half pant which reaches just below the knees invites the comment that he is dressed like a padger. ठीक है, अब यहाँ पर क्या बोल रहे हैं कि इवन आज भी अगर कोई पर्सन एक ऐसी हाफ पैंट पहनता है जो कि उसकी नीज से थोड़ी नीचे जाती है, ठीक है, तो अभी भी उसे ये बोला जाता है कि तुम बिल्कुल पैडर जैसे। पैडर कौन था? Baker. ठीक है, तो ये चीजें याद रखिएगा कि Baker को उस टाइम में Goa में क्या बोला जाता था? पैजर। तो अभी भी तुम क्या पैजर की तरह क्या कर रहे हो, कपड़े पहने हुए हैं तुम्हारे। Okay, so the baker usually collected his bills at the end of the month. Monthly accounts used to be recorded on some wall in pencil. Baking was indeed a profitable profession in the old days. The baker and his family never starved. ठीक है, सो जो Baker था, जो भी हमारी डेली बेकरी लेकर आता था या फिर हम कह सकते हैं ब्रेड्स लेकर आता था, उसके लिए मंथली एक अकाउंट बनता था। मतलब मंथ के बाद में, जैसे दूध वाले भैया क्या करते हैं, डेली दूध देके जाते हैं, मंथ के एंड में पैसा ले जाते हैं, वैसे ही बेकर्स करते थे। तो हम वॉल पर उनका हिसाब लिख कर रखते थे कि इस दिन इतने रुपए की ब्रेड ली, इस दिन इस दिन रुपए की ली, और फिर वो एंड में जाते थे। तो इससे क्या होता है, पता चलता है कि बेकिंग एक प्रॉफिटेबल प्रोफेशन था और जो फैमिलीज थी बेकर्स की वो कभी भी स्टार्व्ड मतलब भूखी नहीं रही। ठीक है, मतलब अच्छा खासा वो पैसा कमाते थे। ठीक है, सो ये यहाँ पर इन्होंने क्या बोला है। ठीक है, आगे देखते हैं। He and his family and his servants always looked happy and prosperous. Their plump physique was an open testimony to this.
Even today any person with a jackfruit like physical appearance is easily compared to a baker. ठीक है, तो बेकर्स क्या होते थे बेसिकली, आप बेकर्स को यूं समझिए हलवाई की तरह, ठीक है। तो Baker की फैमिली, Baker के सर्वेंट्स हमेशा बहुत हैप्पी रहते थे और उनका इसीलिए कैसे पता चलती थी ये चीज़ कि वो बहुत ज़्यादा हैप्पी रहते हैं, खाते पीते घर के, कि उनका जो शेप था बॉडी का वो बहुत ही उनका पेट निकला हुआ, एक कह सकते हैं प्लम फिजिक्स, मतलब ऐसे फूले हुए उनके शरीर होते थे, फिजिक मतलब बॉडी स्ट्रक्चर, तो उनका प्लम फिजिक यानी काफी फूला हुआ उनका शरीर रहता था और इससे पता चलता था ओपन टेस्टिमोनी, मतलब ओपन टेस्टिमोनी, टेस्टिमोनी का मतलब होता है पब्लिक स्टेटमेंट देते थे कि हम बहुत ज्यादा खुश हैं, खाते पीते घर से हैं। तो आज भी कहीं ना कहीं अगर कोई ऐसा पर्सन है, जैक फ्रूट, जैक फ्रूट एक फ्रूट होता है बहुत ही बड़ा सारा, तो अभी भी अगर किसी का बॉडी जैक फ्रूट जैसी होती है तो उसे कहा जाता है कि तुम बिल्कुल Baker लग रहे हो, यानी बिल्कुल हलवाई जैसे हो। तो आप हलवाई से इसको रिलेट कर सकते हो, ठीक है। The baker from Goa, इस चैप्टर में पूरी समरी बताई गई है Baker की। जो राइटर हैं उन्होंने बहुत ही अच्छी तरह से एक्सप्लेन किया है कि उनकी लाइफ में बचपन में बेकर्स कितने इंपॉर्टेंट रोल प्ले किया करते थे, ठीक है। अब हम देखेंगे इस चैप्टर के क्वेश्चंस, इस मतलब पार्ट के क्वेश्चंस, ठीक है। तो सबसे जो फर्स्ट क्वेश्चन है एक इस चैप्टर का वो देख लेते हैं, that what are the elders in Goa nostalgic about. जो Goa में बड़े लोग थे वो किस बारे में बहुत ज्यादा नॉस्टैल्जिक थे, यानी उनके माइंड में मेमोरीज थी जो सोचा करते थे, ठीक है जी। तो इसका आंसर होगा the elders in Goa were heard reminiscing nostalgic about the good old Portuguese days and their famous loaves of bread, ठीक है। तो जो गुड ओल्ड पोर्टुगीज टाइम था, जब पोर्टुगीज वहां रहा करते थे, पोर्टुगीज कल्चर था और उनके जो ग्रेट ब्रेड्स हुआ करती थी उसके बारे में वो क्या करते हैं, सोच विचार करते हैं, उनको याद करते हैं। क्वेश्चन नंबर सेकंड देखते हैं कि is bread making still popular in Goa, how do you know. क्या ब्रेड मेकिंग अभी भी है Goa में और आपको ये चीज कैसे पता है? The author mentioned that the eaters of the famous bread loaves might have vanished, but the makers were still there. ठीक है, यहाँ पर ऑथर ने चैप्टर में बोला है कि जो ईटर्स हैं यानी जो खाने वाले जो पोर्तुगीज पीपल हैं, भले ही वो चले गए हों लेकिन वो ब्रेड्स बनाने वाले अभी भी हैं, ठीक है। He mentions the age old time tested furnaces existed and their fire had still not extinguished. उन्होंने बताया है कि वो जो फर्नेसेस हुआ करती थी, जो वो ओवन हुआ करते थे, जो अंगीठियां हुआ करती थी, वो अभी भी है, ठीक है, और अभी भी उनकी जो फायर है वो उसमें जल रही है, बुझी नहीं है। Hence we can say that the bread making is still popular in Goa. तो अभी इसीलिए हम कह सकते हैं कि जो ब्रेड मेकिंग है वो अभी भी पॉपुलर है Goa में, ठीक है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what is the baker called. Baker को क्या बोला जाता है? याद, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन, वन मार्क में आ सकता है कि Baker को क्या बोला जाता है Goa में, पेजर, ठीक है, P A D E R, pajer, okay.
नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, when would the baker come every day, why did the children run to meet him. ठीक है, बेकर जो था वो कब आया करता था डेली, और बच्चे जो थे वो उससे मिलने के लिए क्यों भागा करते थे। ठीक है, इसका आंसर देखते हैं कि the baker would come to twice every day, once he would set out early in the morning and the second time when he returned after emptying his huge basket by selling all his bread. ठीक है, जो बेकर था एवरी डे दो बार आया करता था, एक तो सुबह जब वो जाता था मार्केट जाता था, ब्रेड बेचता था तब वो जाता था, और सेकेंड टाइम जब वो मार्केट से वापस आ रहा होता था अपनी एम्प्टी जो बास्केट है एम्प्टी करके, यानी सारी ब्रेड बेच के जब वो वापस आ रहा होता था तब वहां पर घर पर आता था वो। The children would run to meet him as they loved to eat loaves and longed to have bread bangles which they chose carefully. Sometime it was sweet bread of special make. ठीक है, तो बच्चे क्यों भागकर जाते थे? क्योंकि वो ग्रीट करते थे जाकर बेकर को, और वो क्या ब्रेड लोव्स को खाना अच्छा लगता था। और यहाँ पर ब्रेड बैंगल्स की बात हुई है, जो कि ब्रेड बैंगल्स एक स्पेशल ब्रेड हुआ करती थी, और एक कई बार मीठी तरीके की भी ब्रेड हुआ करती थी। तो ये सारी चीजें बच्चों को खाना बहुत पसंद था, इसीलिए वो भाग कर बेकर से मिलने जाते थे। ठीक है, क्वेश्चन नंबर फिफ्थ देखते हैं, match the following what is a must. ठीक है, इनमें से क्या चीजें मस्ट हैं, जैसे मैरिज गिफ्ट्स के लिए क्या चीजें मस्ट ही थी। ठीक है, अभी अपन सबको इसको मैच करेंगे। पार्टी और फीस के लिए क्या चीजें इंपॉर्टेंट थी। ठीक है, तो अभी अपन इसको एक बार कर लेते हैं। देखिए सिंपल सा है क्वेश्चन। ठीक है जी, तो मैरिज गिफ्ट के लिए एक स्वीट ब्रेड बोल जिसको कहा जाता था वो मैरिज गिफ्ट में दी जाती थी, कंपल्सरी थी। पार्टी और फीस्ट में ब्रेड तो चलती है, उसके बिना आप कोई भी खाना नहीं खा सकते। ठीक है, डॉटर की एंगेजमेंट पर क्या बनते थे? सैंडविचेस बनते थे, चैप्टर में हमने पढ़ा है। और क्रिसमस पर केक्स एंड बोलिनास। ठीक है, ये चीज याद रखनी है, चैप्टर में भी हमने पढ़ी है। ठीक है, तो मैरिज गिफ्ट्स के लिए sweet bread called bowl, party और फीस्ट के लिए ब्रेड चाहिए होती थी, डॉटर्स एंगेजमेंट के लिए सैंडविच एंड क्रिसमस के लिए केक एंड बुलिनास। ठीक है, तो ये चीजें आपको मैच करनी है। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, what did the bakers wear in the Portuguese days when the author was young. अब आपसे पूछा गया है कि बेकर किस तरह के कपड़े पहने जाते थे। ठीक है, अब यहाँ पर दो तरीके के कपड़े बताए गए हैं। पहला पोर्टुगीज टाइम में क्या कपड़े पहनते थे बेकर्स, और दूसरा कि जब ऑथर यंग था तब लोग क्या कपड़े पहनते थे। ठीक है, पहला आंसर देखते हैं कि in the Portuguese days the bakers were usually dressed up in a peculiar dress known as kabai. ठीक है, तो पोर्टुगीज टाइम में एक पॉपुलर ड्रेस पहनते थे जिसका नाम कबाई था। It was a single piece long frock reaching down to the knees. ठीक है, एक लॉन्ग फ्रॉक हुआ करती थी जो कि नीज से थोड़ा नीचे जाती थी। Okay, During the author's childhood days, तो ये तो पहली बात हो गई पोर्तुगीज टाइम की। दूसरी बात क्या हो रही है कि ऑथर के चाइल्डहुड डेज में, तो ऑथर के चाइल्डहुड डेज में he saw the bakers wearing a shirt, trousers which were shorter than full length ones and longer than the half pants, ठीक है। सो यहाँ पर जब ऑथर जो यंग थे यानी चाइल्डहुड में थे, तब बेकर्स क्या पहना करते थे, शर्ट पहनते थे और पैंट पहनते थे। और पैंट कैसी होती थी, ना तो फुल पैंट होती थी ना हाफ पैंट होती थी, मतलब कैपरीज होती थी, ठीक है। सो ये हम लिखेंगे। नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, who invites the comment he is dressed like a pedlar, why? कि किस पर्सन को ऐसा कहा जाता था कि इसने बिल्कुल Baker जैसे यानी पेडर जैसे कपड़े पहने हुए हैं, किस पर्सन को बोला जाता था और क्यों बोला जाता था, ठीक है। आंसर क्या होगा कि any person who wears a half pant that reaches just below the knees invites this comment, he is dressed like a pedlar, ठीक है। जो ऐसा पर्सन जिसने आपकी ऐसी कोई पैंट पहनी हुई है जो कि नीज से थोड़ी नीचे जा रही है यानी कैपरी बन रही है, तो उसको क्या बोला जाता था कि आपके कपड़े किसके जैसे हैं, बिल्कुल पेडर जैसे हैं यानी Baker जैसे हैं। ऐसा क्यों बोला जाता था? Because the baker who is popularly known as Pedder in Goa used to dress in a similar fashion. इसी तरह के कपड़े पेडर पहना करते थे, ठीक है। तो जो भी पर्सन ऐसी पैंट पहनता है जो कि हाफ पैंट से थोड़ी सी बड़ी है, नीच से नीचे जा रही है, उसे क्या बोला जाता था, ड्रेस लाइक अ पैडर या फिर Baker. ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं, where were the monthly accounts of baker record? Bakers के जो मंथली अकाउंट्स होते थे, मतलब कि कितनी ब्रेड ली, किस दिन ली, ये कहाँ रिकॉर्ड किए जाते थे? तो बहुत ही सिंपल सा answer, the bakers usually collected their bills at the end of the month and month के एंड में वो लोग कलेक्ट करते थे अपना पैसा, and their monthly accounts were recorded on some wall in the house with a pencil. और उनके जो अकाउंट्स होते थे वो की, वो क्या किए जाते थे, हाउस की वॉल पर लिखे जाते थे एक पेंसिल से। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देखते हैं कि what does a jackfruit like appearance mean? Jackfruit की अपीयरेंस जैसा मतलब क्या होता है, मतलब एक पर्सन को हम बोल रहे हैं कि आपकी शेप जो है जैक फ्रूट फ्रूट जैसी है, तो इसका मतलब क्या है, ठीक है। आंसर इसका होगा कि a jackfruit like appearance means a plump physiques, मतलब तो जैक फ्रूट का मतलब है कि किसी पर्सन का इस तरह से शरीर होना, ठीक है, इस तरह से शरीर होना मतलब पेट भी उसका गोल है, काफी एकदम फूला हुआ पर्सन है, तो जैक फ्रूट भी एक फ्रूट होता है, ठीक है। तो a baker used to resemble such a physique since it was believed that he and his family never starved, ठीक है। Baker को फिजिक, ऐसी फिजिक Baker की होती थी ऐसे प्लम्पी, तो जिसे कहा जाता था जैक फ्रूट की तरह है। इससे ये पता चलता था कि Baker की फैमिली और Baker कभी भी भूखे नहीं रहे हैं। Baking was a lucrative, lucrative मतलब प्रॉफिटेबल, ठीक है, ल्यूक्रेटिव मतलब profitable profession, and the baker, his family and his servants always looked happy and prosperous with their physical appearance. और उनकी बॉडी को देखकर ऐसा लगता था कि ये लोग बहुत ज्यादा खुश हैं, प्रोस्पेरस हैं, क्योंकि वो एकदम ऐसा बोला जाता है ना, आपको भी कई बार बोला जाता होगा, जो भी हेल्दी पीपल होते हैं दे आर लाइक मतलब खाते पीते घर के हैं, तो सारे बेकर्स को ऐसा समझा जाता था कि सारे खाते पीते घर के हैं, और जस्ट because उनका पेट थोड़ा बड़ा रहता था, प्लम्पी फिजिक हो, फिजिक्स होती थी जिसे हम क्या बोलते थे, जैक फ्रूट लाइक अपीयरेंस, ठीक है। तो ये आपका आंसर हो जाएगा। ओके जी, तो ये थे हमारे क्वेश्चंस और हम चैप्टर पढ़ चुके हैं और चैप्टर का नाम था a baker from Goa. बहुत ही प्यारा सा चैप्टर था, बहुत ही छोटा सा चैप्टर था, लेकिन अभी जो आपका चैप्टर नंबर 7 है Glimpses of India, ये खत्म नहीं हुआ है, इसका सेकंड पार्ट बाकी है, वो हम करेंगे नेक्स्ट वीडियो में। सो मेक श्योर आप चैनल को Subscribe कर लें एंड कोई भी डाउट हो, प्रॉब्लम हो, कमेंट सेक्शन में बता दो, जल्दी करो। Thank you so much.